Retro studies में आप सभी का स्वागत है। आज हम class 12th के फ्लेमिंगो बुक से Keeping quiet poem का एक्सप्लेनेशन देखेंगे जो कि पैब्लो नेरुडा द्वारा लिखा गया है। एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करने से पहले पोएट के बारे में जान लेते हैं। उनका जन्म 12 जुलाई 1904 में पैरल जगह है चाइल्ड में वहां पे हुआ था और इनकी मृत्यु 23 सितंबर 1973 69 साल के उम्र में सैंटियागो चाइल्ड में हो गया। इनको बहुत सारे पुरस्कार भी मिले, उसमें से सबसे बेहतरीन पुरस्कार नोबेल प्राइज है जो कि उन्हें लिटरेचर के क्षेत्र में मिला। वो Federico Garcia Lorca, Walt Whitman, Jan Neruda, Rabindranath Tagore, Alexander Pushkin के द्वारा इन्फ्लुएंस्ड थे। आइए पोएम की तरफ चलते हैं और इसका समरी देखते हैं। जो इसमें पोएट हैं वो चाहते हैं कि जब तक वो 12 तक काउंट करे सब स्थिर हो जाए। वो कहते हैं कि एक बार के लिए आओ हम संसार के किसी भी भाषा में बातचीत न करें। वो हमसे कहते हैं कि जो हम लोग हमेशा हाथ अपना हिलाते रहते हैं उसे हिलाना बंद कर दें। कहते हैं कि एक क्षण के लिए कोई हड़बड़ी या जल्दीबाजी ना हो। कहते हैं कि इंजन तथा अन्य मशीन एक क्षण के लिए रुक जाए और वो जो समय होगा हम लोग के लिए बहुत मनमोहक समय होगा और उस मनमोहक समय को तब हम सभी मिलके आनंद ले सकेंगे। कवि चाहता है कि जो कवि है वो चाहते हैं कि मछुआरे जो पोलर रीजन में व्हेल मछलियों को पकड़ने के लिए जो उन्हें हानि पहुंचाते हैं वो मछुआरे उन्हें हानि तक ना पहुंचाएं। वह व्यक्ति जो अपने हाथों से नमक एकत्रित करता है अपने घायल हाथों को एक बार देखे और उसका ध्यान रखे। पोएट कहते हैं कि सभी प्रकार के जो युद्ध हैं उसे तुरंत रोक देना चाहिए। कहते हैं कि पर्यावरण के विरुद्ध होकर हरित युद्ध या फिर जो भी विषैले गैसों के साथ जो युद्ध करते हैं, जो आर्म्स और एम्यूनिशंस के साथ युद्ध करते हैं, उन सब चीजों को रोक देना चाहिए। वो कहते हैं कि ये जो युद्ध का परिणाम जीत का होता है वो अर्थहीन है, क्योंकि युद्ध के उपरांत कोई भी जीवित नहीं बचता है। वो कहते हैं कि युद्ध लड़ने अथवा युद्ध छेड़ने के अलावा जो लोग हैं उन सभी को एक अच्छे से वस्त्र में बाहर निकलना चाहिए, अपने भाइयों के साथ सैर करना चाहिए। ये भी कहते हैं कि उन्हें छायादार वृक्षों के नीचे घूमना चाहिए तथा कुछ भी न करके भी आनंद लेना चाहिए। जो पोएट हैं वो नहीं चाहते कि हम निश्चलता को निष्क्रियता समझने का भूल करें। वो कहते हैं कि कुछ भी ना करने का अर्थ मृत्यु है और पोएट का मृत्यु के साथ किसी प्रकार का कोई संबंध नहीं है। हम समझते हैं कि चलना ही जीवन है, हमें सदा चलते ही नहीं रहना चाहिए, थोड़ी देर के लिए हमें विश्राम भी करना चाहिए। एक लंबी चुप्पी हमारा बहुत लाभ कर सकती है। ये बात कवि अपने इस कविता के माध्यम से, पंक्ति के माध्यम से बताने का प्रयास कर रहे हैं। वो कहते हैं कि मनुष्य तब उदास हो जाता है जब वे स्वयं को समझने में असफल रहता है। वो असहाय तब अपने आप को समझता है जब वो स्वयं मृत्यु से डरना आरंभ कर देता है। उनका कहने का मतलब यह है कि आप निडर होकर रहिए, किसी प्रकार का कोई भी चैलेंज आपके सामने आ रहा हो तो उसे एक्सेप्ट करिए, क्योंकि कहा गया है जो डर गया वो मर गया। इसलिए डरना नहीं चाहिए, किसी भी परिस्थिति में उस परिस्थिति का हल निकालना चाहिए। एक लंबी चुप्पी हमारी भावनाओं को शांत कर सकती है, ऐसा कवि का कहना है। और वो कहते हैं कि ये जो लंबी चुप्पी होगी ना, इससे उदासी को हटाने में बहुत मदद मिलेगी। कवि इस विचार को स्पष्ट करने के लिए एक उदाहरण देता है कि स्टिलनेस अर्थात निश्चलता का अर्थ इनएक्टिविटी नहीं हो सकता, निष्क्रियता नहीं हो सकता। वो बताते हैं कि ये जो पृथ्वी है हमारी, ये हमें शिक्षा दे सकती है। जब प्रत्येक चीज मरा हुआ नजर आता है उस समय ये सजीव रहती है। कवि हमसे फिर विनती करते हैं, जब तक वो 12 काउंट कर रहे हैं इतने देर में सबको चुप हो जाना है, और अगर सब चुप हो जाते हैं तो फिर वो वहां से चले जाएंगे। और फाइनली यहाँ पे आपका पोएम समाप्त होता है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel Retro Studies.